Hindi Bolegi चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की जानकारी समय पर मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, आप लोगों ने बहुत सारी फिल्मों में देखा होगा कि तलवार से एकदम से किसी की भी गर्दन काट देते हैं, उस इंसान की धड़ अलग हो जाती है और गर्दन अलग। लेकिन आप लोगों को यह तो पता होगा कि असल में ऐसा हो नहीं सकता, तो फिल्मों में गर्दन कैसे काटते हैं, गर्दन काटने वाले सीन कैसे बनाए जाते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम आपको लाइव दिखाएंगे कि फिल्मों में गर्दन कैसे काटी जाती है। सबसे पहले तो आपको बता देते हैं कि गर्दन काटने वाले ये सीन दो चीजों की मदद से लिए जाते हैं। एक तो वीएफएक्स यानी विजुअल इफेक्ट्स जो हरे पर्दे की मदद से किए जाते हैं, और दूसरा कंप्यूटर में मौजूद हाई क्वालिटी के सॉफ्टवेयर की मदद से। फिल्मों में गर्दन काटने वाले सीन को तीन हिस्सों में फिल्माया जाता है। सबसे पहले हिस्से में तो एक व्यक्ति अपने हाथ में तलवार लेकर जोर-जोर से खाली हवा में हिलाता है। दूसरे सीन में जिस इंसान की गर्दन काटी जाती है उसको एक हरे पर्दे के सामने खड़ा किया जाता है और वो ऐसा एक्शन करता है जैसे उसकी गर्दन कट गई है और वो नीचे गिर जाता है। और तीसरे सीन में वही व्यक्ति जिसकी गर्दन कटनी होती है वो अपनी गर्दन इधर-उधर आराम-आराम से हिलाता है। फिर कंप्यूटर में मौजूद सॉफ्टवेयर की मदद से इन तीनों हिस्सों को एक दूसरे के साथ जोड़कर उनका समय अच्छे से मिलाया जाता है यानी मैच किया जाता है। जैसे कि पीछे वाला व्यक्ति तलवार चलाता है और उसी टाइम आगे वाला व्यक्ति नीचे गिर जाता है। फिर कंप्यूटर में मौजूद सॉफ्टवेयर की मदद से आगे वाले व्यक्ति की गर्दन को छुपा दिया जाता है या गायब कर दिया जाता है और एक एडवांस सॉफ्टवेयर की मदद से उसकी गर्दन को काटकर नीचे गिराया जाता है और घुमाते घुमाते गिराया जाता है। और फिर उसी सॉफ्टवेयर की मदद से जैसे ही तलवार लगकर गर्दन कटती है तो सॉफ्टवेयर की मदद से गर्दन से भी और धड़ से भी खून निकलता हुआ दिखाया जाता है। तो दोस्तों, इस तरह से फिल्मों में किसी की भी गर्दन काटी जाती है। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।